तो दोस्तों एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत वेलकम करता हूँ अपनी इस नई क्लास में और जैसा कि आपको पता है कल मैंने आपको 100 प्लस MCQs करवाए थे हिंदी के और आपको 300 लगातार जो कोईशन से मैंने आपको तीन पिछले तीन वीडियो मैंने आपको करवा दीजिए तो प्लस जो आपके क्लास को यहां पर मिलने वाले हैं तो थोड़ा सा आप लोग इंतजार करिएगा लोग यहां पर काफी लोग जोड़ रहे हैं तो सब लोग यार सेर कर देना और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करती है चलना आप सभी को अ झझाओ यहां चलना है और आप लोग जाई चलना फ्र इस दो फटाफर सभी जवाब देते वी चला सभी लोग को देना है जितने लोग यहां पर जोड़ना है सबको जवाब देना है तो यहां पर क्या हो जाएगा बिलकुक सही बात है सर यहां पर देखा जाए तो आपका जो option number first यसाह प्लस धरा जी हैं दोस्तो यसाह प्लस धरा ये आपका यसाह धरा का सही संदी विछेद हो जाएगा और आप सभी को पता ये किस संदी का उधराड है दोस्तो आपका विसर्ग संदी का जी हैं बिल्कुल सभी बात है यह विसर्ग संदी का उधार है तो आपसर नमबर जो इसका ए है वह यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए दोस्तों आते हैं अगले कोशन की तरफ तो अगला कोशन ध्यान से देखिएगा यहां पर क्या कह रहा है कि यह महेश्वर्य में कौ बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर व्रिद्दी संदी वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आते हैं अगले कोशन की ओर तो क्या कह राधियान से देखिएगा बहुत इंपॉर्टन है निमलिकित में से सुध्ध वर्तनी कई बार आपको यह कोशन मिल चुका ह कव यतरी जो है किस तरा से लिखा जाता है कई बार आपको मिल चुका है तो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे समझ में आगया सर आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखी क्या कह रहा ध्यान से देखेगा निमलिकित में से कौन सी सुध्ध वर्तनी नहीं है देखे यहाँ पर कह रहा कौन सी सुध्ध वर्तनी नहीं है तो यहाँ पर कोई एक ऐसा है जो सुध्ध वर्तनी नहीं ह सद्ध है फड़ा फड़ बताईए सर सत्रुगन अगर सत्रुगन की बात करते हैं तो ये तो देखा जाये तो बिल्कुल सही लिखा गया है इसके लावे यहाँ पर परीडिती लिखा गया देखें ये आपका असुद्ध दोवरतिनी है या आपका कुछ इस तरह से लिखा है अड़ा भी सही लेकिन अड़ा के बाद जो ती है इसमें छोटी लगना चाहिए था तो प्रड़ी रड़ाती होना चाहिए था यहां पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं आपकी सुद्ध वर्तिनी नहीं है इसके लाव और सारे के सारे आपके सुद्ध हैं सत्रुखन ब दिविकल्प में सभी आपके जाती वाचक संगय सब्द है श्याम है उत्तर है काला है देक है अंदि जलसे नवचक घोड़ा जाती वाचक और मकान या आपका जाती वाचक है तो जाए तो यहाँ पर जितने भी साती जवाब दे रहे हैं option number B बोलो यहाँ पर 101% correct हो जाएंगे clear है दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अगले question की ओर तो अगला question देखिए आपके सामने यह रहा निमलिखित में से pulling सब्द की पहचान करना आपको पुरुस लिंग सब्द की पहचा जो गीत है यहाँ पर यहाँ पर पुरुस लिंग सब्द है तो जितने भी साती जवाब दे रहे हैं गीत यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएंगे clear है दोस्तों बढ़ते हैं दोस्तों अगले question की ओर तो अगला question देखिए आपके सामने यहाँ पर क्या कह रहा है निमलिखित कार का और विभक्ति में से तुरुटी पूर का चैन करना है करता ने कर्म को होता है देखने से लगना कर्म से कभी नहीं होता है कर्म को होता है बिल्कुल सही बाते साथ पढ़ते हैं यहाँ पर जवाब आ गया है तो option number जो इसका भी है वह यहाँ पर क्या जाएगा clear है दोस्तो चलिया आते हैं अगले question की और तो अगला question दीकें करते हैं अपर क्या क्या ध्यान सह देखेगा तुम क्या खा रहे हो इस वाक्य में प्र्यूक्त सर्व yupनाम है तूम क्या खा रहे हो यहाँ पर आपको सर्व नाम आपको बताना है नि जवाचक प्रश्ण वाचक को टिक कर कुल करेक्ट हो जाएंगे समझ में आ गया सर चलिए आते हैं अगले कोशन की और तो अगला कोशन यहां से देखेगा कि निमलिखित में से किस वाक्त में सारवनामिक विशेषड का प्रियोग हुआ है दर स्वेषड हैं सारवनामिक विशेषड बहुत इंपॉर्टन यहां किसकी है तो यहां पर किस में सारवनामिक विशेषड का योज़ हुआ है कुछ लड़के खेल रहे हैं तो देखा जाए तो यहां पर विसेशर आपका यहां है यहां पर कुछ है तो देखा जाए दोनों में आपका और यहां पर किसकी भी है तो यहां पर देखा जाए तो यहां कलम किसकी है तो पहला option देखा जाए तो आपका यहां पहले option में क्या ह यहां कर रहा है यहां कि यहां पर पहला यह यह है यह आपका सावनामिक विश्यतर हो जाएगा तो जितने भी जवाब दे रहें आपसर नंबर ए वह लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे समझ में आ गया ना सर चलिए आते हैं एंगले कोशन पर तो अगला कोशन अगले करेक्ट हो जाएगा ने कि प्राविसेसर यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए आते हैं एगले question की ओर तो क्या कह रहा है कि भईया मा बच्चे को नौकरानी द्वारा सुलवाती है इस वाकि में कौन सी किरिया का प्रियोग हुआ है जो मा है बच्चे को नौकरानी द्वारा सुलवाती है इस वाके में कौन सी करिया का प्रियोग हुआ है तो यहांपर देखाया है तो Sulwana यहांपर यह करिया है ना तो Sulwana कैसी करिया है Sulana का Sulwana हुआ है यानि कि प्रिढराटथक करिया है चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले कोशन की ओर तो क्या कह रहा है यहां से देखेगा भाईया सुरेस गीतगा रहा था यहां वाक्य किस काल का है भाईया सुरेस जो है गीतगा रहा था यानि कि भूत काल का है लेकिन कौन से भूत काल का है बताए सर सामान ये पूर्ड आशन या अपूर्ड फड़ाफट सभी लोग जवाग दीजिए कली मैंने आपको पताया था कि भाईया यहाँ पर काम जो है पूरा नहीं हुआ है यानि कि क्या हो जाएगा सर आपका अपूर्ड भूत काल हो जाएगा फड़ा फड़ सभी जवाब देते हैं चलेंगे तो आपको बताता हूं प्रियोग की के कॉर्डिंग क temu के तीन भेध होते हैं एक है और याद रिखिए यहां है यहां पर क्या कहा रहा है यह 15 नंबर तो देखा जाए तो यहां पर बस अब बहुत हो गया केवल मुझे केवल इतना चाहिए यानि केवल यहां पर पहला देखा जाए तो option number जो इसका A है यह परियापती वाचक हो जाएगा इसके लावा बस केवल काफी या चेश्टा और यह थेश्ट हो सकता है यह जो आते आप आपके परियापती वाचक किरिया विश्डा के अंदर गताते हैं क्लियर है चाहिए चरी अर इसके लाव यह पर जो कुछ है और लगभग होता है यह basicly आपके निवन्ता बोदक के अंदर गताते हैं और अधिक हो उप्रोक्त या एक फड़ा फड़ा जवाब दिये सर अंगीठी है आंचल है उप्रोक्त है या एक है जवाब देखिए हाँ पर आना शुरूग हो गया है तो भईया यहाँ पर जो आंचल सब्द है कई बार आपका पूशा जया है तो उप्रोक्त है क्लियर है चलियो आते हैं आ हैं अंगले कोईशन पर तो क्या कह रहा है देखिए लिए लिखेगा निमलिखित तर्सम तदभोग सब्दियूगमों में से कौन सा त्रुटिपोर्ण मेंसे कौन सा त्रुटिपोर्ण हे है? पहला देखें क्या कह रहा है mama ओखली उلूखन कह रहा है महीज़े है तो यहाँपर यह5 तुरुटिपोर्ण है कि कार्थिक यह भी साई है गोद और गोंद लिखा गया भाई गोद तद्वोट सब्द जिसका ततस्वर क्रोड होता है यह मैं आपको पहले बता चुक आँ क्रोड होता है तो आपका देखा जाए तो यह जो आपका सब्धियुयंग में है आपका गलठ है और घीड शीर यह स समझ में आगया ना सर तद्वो का सब्द है मोहावरा किस भासा का सब्द है मोहावरा बताए तर जो मुहावरा है वो किस भासा का सब्द है फड़ा पर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे ठंडी काफी बढ़ गया है मुहावरा के अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो मुहावरा जो है आपका अरवी भासा का सब्द है किसका अरवी भासा का सब्द है यानि कि option नम्बर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो जितने भी लोग जवाब दे रहें option नम्बर बी नहीं सर अरभी वो लोग यहां पर बिल्कुल correct जाएंगे अरभी भासा में आपका अमीर आता है आदम आता है आदम आता है इमान आता है औरत भी इसायद आता है किसमत किताब करीब यह सारे आपके अरभी भाता के इंतरगत ही आते हैं चलिए बढ़ते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखिए यहां से क्या कह रहा है कि निमलिखित में से किस सब्द में आउपसर्ग लगा है अवतार में तो भीया नहीं लगा है अनुशाशन में अनु लगा है अधिकार में अधी लगा है लेकिन आ लगा है लेकिन आप और अनुसासन में मैंने आपको बताई दिया है अनु लगा हुआ है समझ में आ गया ना तो ऑफ्सन नम्बर जो इसका बी है वो यहां पर करेक्ट खाएगा लियर है चलिए दूस्तों आते हैं अगले कोशन पर तो एकला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या कह रहा है कि नि में देखाने तो सुनार में प्रत्य लगा हुआ क्या प्रत्य लगा हुआ तो उसका अर प्रत्य लगा हुआ तो ऑफ्सन जो इसका डी- Singला में ग्रहेश स्जी या जवाब दीजे हाँ पर बहुत ही सिंपल सा कोश्चन है और इसको पहले भी मैं आपको करवा चुका हूँ सभी लोग जवाब देते हो यह चलेंगे तो याद रखेंगे दोस्तों ग्रिहस्त का जो अप विसेसर होता हो ग्रहस्त होता है बहुत ही इंपॉर्टन है तो आपस नमबर जो कषित पड़ाफ़ट जवाब देते हैं जली आप सबीलो तो यहाँ पर देखा जाया तो आपका जो गाए में कौन सा समास है बताइए नील गाए में कौन सा समास है कोईशन नमर आपका यहाँ पर 30 जवाब देखे आना शुरू हो गया है अगर नील गाए की बात करते हैं तो नीली गाए यानि की विसेसी और विसेसर का समंध है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कर्मधार है तो होवरी समास सत सही का समास विगळा करो के आजाएगों तरो prophecies सात सौ का समहार यानि half पर पहला सब्दा आपका क्या कह आ गया निकि संख्यावाजास फींगे आइखी आपका यहाँ आ quests यहां 55 नहीं आप लो 60 साही करके आओ वो मतलब आप तो इतनी हिंदिक तयारी हो गई आपकी 55 साथ सब करके आओगे टेंसर मतलो यहां रालावा मिलाना है भारतिय गाओं के अभी भारत को सुधार के लिए और राजियों को बहुत प्रयत्न करना होगा तो देखा जाए तो भारतिय गाओं के पहले यह हो जाएगा उसके बाद यहां पर भारतिय गाओं के क्या हो जाएगा सुधार के लिए यानि कि पहले तो प्रयत्न करना होगा यानी कि यह रा फिर आपका या रा या उसकी बाद आप ला फिर आपका वा आपisten उन्मूर जो इसीका B जवाब हो यहां पर क्या होजाब यहां पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question क्या कह रहा भीक है विद्ध्याल्यमें जलपान को उत्तम प्रबंध है, यहाँ पर आपको उताना तुर्टी है या नहीं है, अगर तुर्टी नहीं है तो D जवाब दीजेगा, अगर कोई तुर्टी है तो A, B, C में से कोई जवाब दीजेगा, विद्याले में जलपान को उत्तम प्रबंध है, पढ़ने से लग रह यह जल्पान जो है आपका बिसिकली तुर्टी पूर हो जाएगा जल्पान का उत्तम प्रत्वन्द है क्लियर है अगला कोशन देखो क्या कह रहा है सुद्धवाके का चैन करना है उस वन में प्राता काल के समय का द्रिस से बहुत ही सुहावना होता था उस वन में सुभा के सम समय के साथ है बिल्कुल सभी बात है तो सी ज्वाब आना भी सिर्व हो गया तो सी जुह है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समझ sare । आते हैं एक दो आगला कोशन' के आपके सामने यह हाग पानी बरस्ता है तो धान सूख जाता है या किस प्रकार का वाक्य है पानी ना बरस्ता तो धान सूख जाता तो देखा जातों यह किस तरह का वाक्य हो जाएगा पानी ना बरस्ता तो धान सूख जाता यानि कि 29 फटा फट जवाब दिये सर एक वाक के दूसरे वाक्य पर निर में सिर्वा कहा है की पहचान करके बहुत ही आसानि प्र ॉसन कहा कि मैं नर्दोस हूं यहां पर देखा जाय थो की लग लग गया और हमने बताया था सञाधम होग मिस्वाक्य हो जाएगा इसके लाव दूस्तों आपका ये लाश लोग पर ये कभी का सम्मान सभी करते हैं तो यहां पर जो इसका डी है ये भी आपका सरल वाक्य हो जाएगा आते हैं अगले कोशन की और तो अगला कोशन देखिए कह रहा है भी या निमलिकित में से कौन नौका का परिया कौन सा नहीं है फड़ा फड़ा सभी जवाब दी जे थर्टी वन, बहुत ही इंक्वादान कोशन है, सभी लोग को जवाब देना यांपर, नौका का परियाय वाची सब्द और भूधर क्लियर है आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखिया से यहां पर क्या कह रहा है कि यह निमलिखित परियाएवाची सब्द युगमों में से तुरुटि पूड का चैन करना है तुरुटि पूड का चैन करना भीया यमुना अरकजा पृत्वी निमनगा यहां पर आपको तुरुटि पूड युगमों का चैन करना है थर्टी फड़ा पर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे सर्थ यहां पर तुरुटि पूड का है परियाएवाची सब्द युगमों है तो यहां पर देखा यहां तो यमुना अरकजा बिल्कुल सही बात है प्रित्वी निम्नगा निम्नगा जो होता है वो प्रित्वी का परियाएवाची नहीं होता है याद देखिएगा दोस्तो यहां पर बी जो है करेक्ट हो जाएगा प्रित्वी का परियाएवाची नहीं होता है निम्नगा निम्नगा जो बेसिकली आपका होता है नदी का होत निम्लिकित में से कौन सा जेलज का अर्थ नहीं है बताइए जेलज का आर्थ कौन सा नहीं है कमल चंद्रमा मोतिय नच्छत्र कई बार ये कोशन मैं आपको उता चुक हो जेलज का मतलब क्या होता है कमल चंद्रमा मोतिय नच्छत्र में से कौन सा नहीं होगा यह याद रखे जो नच्छत्र है वो यहां पर नहीं होता है इसके लावा कमल चंद्रमा मोती यह जलज के अर्थ होते हैं मचली भी होता है अगला कोशन देखे आप से यहां पर क्या कह रहा है कि नेमलिखित विलोम सब्द युग में से तुर्टिपूर का चैन करना है आपके सामने यह दिय अगला कोशन देखे आप से यहां पर क्या कह रहा है कि निमलिखित में से कौन सा सरल का विलोम सब्द नहीं है सरल का विलोम सब्द कौन सा नहीं है फटा फट जवाद देखो कुटिल है कठिन है वक्र है और तक्र है यहां पर देखा जातो भाईया सरल का विलोम कुटिल हो सकता है कठिन हो सकता है वक्र हो सकता है लेकिन जो तक्र है तक्र आपका सरल का विलोम नहीं होता है समझ में आ चैंक हड्यार के लिएी सही सब्सक्राएं कैल सब्सक्राइए में मम्तह नहीं है यहीँ सब्सक्राइं डाकियान पर देखा रहा है तो आज निर्मम कलोगतरा एक इन अगलत हो देखा रहा है कि भैया पैसे से मनुष्य की जीवन जीने की इच्छा बलवती होती तो anarais इसके लिए एक सब्दा आपको बताना है कई बार बता चुकवक उपर जीवन जीटे की इच्छा को क्या बोलता है सर जीविशा, जीविका, आजीविका या इन में से कोई नहीं बहुत important है तो बिल्कुत सही जवाब यहाँ पर आ रहा है सर जी जी विसा तो यहाँ पर जितने वी लोग जवाब देरें जी जी विसा वो लोग यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएंगे समझ में आ गया ना चलिए आते हैं अगले question पर तो क्या गया रा देखो ध्यांसे भईया कि इस विद्याले में दाखिला मिलना तेड़ी घीर है तेड़ी घीर है रेखांके सब्द क्या मतलब बताना है तेड़ी घीर का मतलब क्या होता है आसान कारी यह तो होता नहीं है कठि इसने भी जवाब देने भी वो लोग यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएंगे आते हैं अगले question की ओर तो अगला question देखें क्या गह रहा है निमलिखित में से सघोस वर्ड कौन सा है सघोस वर्ड मैं आपको बता चुका हूँ सघोस अगोस में अंतर क्या होता है सघोस वर्ड कौन सा है प्रतेक वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा सघोस होता है पहला और दूसरा अगोस होता है तो यहाँ पर सघोस क्या हो जाएगा पा है बा है ठाह है और साह है बताइए Sarah तो सघोस की बात करणा है ना मैंने बता है तीसरा चौथा और पाचवा पा फा बा यानि कि तीसरे पे आपका बा आ रहा है ना तो बी वाला option जो ключ जो करेक्ट होगा गलती नहीं करना है पा जो आपका खोस हो जाएगा और C की बात करते हैं आपका घोस हो जाएगा समझ में आगे ना सर क्लियर है कोशन की नहीं क्लियर है बढ़ते हैं दोस्तों अगले कोशन की ओर तो अगला कोशन देखिए आपके साथ में ये रहा कि निमलिखित पंग्तियों में कौन सा अलंकार है नवल सुन्दर स्याम शरीर की सजल नीरद सी कलकांती थी यहाँ पर आपको अलंकार बताना है कोशन नमबर 40 फट फट बता है यहाँ आपका अलंकार कौन सा हो जाएगा देखिए नवल सुन्दर स्याम सरीर की नीरद सी कलकांती यानि कि नीरद सी कलकांती यहाँ पर कहराना तो आपका क्या हो जाएगा सर यहाँ पर कांती यहाँ पर देखा या तो आपका उपमे है और नीरद जो है आपका उपमान है यानि कि नीरद सी कलकांती तो यहाँ पर उपमे में उपमान यानि कि उपमालंकार जितने भी मानू मानू जब भी आजा तो वहां पर उत्वित्छा होता है आते हैं अंगले कोश्चन पर तो क्या कह रहा है कि स्रिंगार रसका इस्थाई भाव क्या है स्रिंगार रस्का इस्थाई भाव पताईए क्या हो जाएगा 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 स्रिंगार रस्का इस् जवाब दिए सर यहां पर गुनाहो की देवता के अगर हम बात करते है तो इसके रहे जिता धर्म बीर भारती जी है तो यहां पर जितने भी जवाब देंगे बी वो लोग यहां पर करेक्ट है बी वाला करेक्टर यागर बिसिकली आपका एक उपन्यास है और यहाँ पर अगला कोशन देखो इनके बारे में धर्मभी भारती जी का एक पेपर में कोशन बहुत आता है सूरज का सात्वा घोड़ा सायद आपको इसके पहले भी मिला होगा सूरज का सात्वा घोड़ा तो बिलकुल सई बात है सर प्रिद्वी राज रासो आदि काल करेक्टर तो देखिए कि बैया जो अता है ये अता सब्द का समानार्थी पहचानना आप सभी को अन्यत्था परड़ामत्था अतेयो या अस्तु फड़ा पर सब्दों जवाब देते हो चलेंगे तो बिल्कुल सही जवाब आरा सर यहाँ पर अगर देखा या तो उट के मुह में जीरा इस मुहावरे का सही अर्थ बताये क्या हो जाएगा फड़ा पर सभी लोग जवाब दीजिए तो बिल्कुल सही बात है सर बहुत अधिक खाने वाले को बहुत कम देना तो जितने वी जवाब देखें सी ओप्सन वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे आते हैं अगले कोशन पर तो अगला कोशन देखी कह रहा है कि भाईया निमलिखित में से कौन सा विराम चिन्न का प्रकार नहीं है निर्देशक लाग हो उप अगला कोशन देखो क्या कह रहा है कि भिनार्थक सब्द का चेहन करना आप सबीगो भिनार्थक सब्द का यहां पर चेहन करना आप सभी को बताइए क्या हो जाएगा 47 फड़ाफर सभी लोग जवाब दिजिए सर पावक है अनल है अनिल है और अनल भी आपका अगनी का है लेकिन हम बात करते है अनिल के बारे में तो यह आपका हवा का प्रयावाची है अगन हो जाएगा समझ में आगे ना सर चलिए आते हैं हम लोग एक प्रेक्टिस लिए के अर्टालेस उन्चास और पचास वह आपका गध्यांस का था वह आप लोग करी लिए जाओगे अब बढ़ते हैं अगले प्रेक्टिस तरफ उसका जो पहला कोशन आपके सामने यह रहा जव अगले øंट में उसक बहुत कोशन नमबर तो चलिए आते हैं निम्रिक्ण मेंसे कौं सा अंयूगतफ़वर है रहा जाए था इसके allergy और उद्हाल है इसके लावा आपका O भी होता है तो यह आपके चार सहयुक्तिसवर होते हैं तो याद रखिएगा यहापर जो आपका option number C है बिल्कुल सही बात है C जो आपसे नहीं आपर correct हो जाएगा यह आपका सहयुक्तिसवर के अंदर गताता है बहुत important है याद रखिएगा इसके लाव बड़ा है बड़ी है बड़ी हो यह आपका नहीं है clear है? चलिए आते हैं अगले question की ओर तो अगला question देखिए क्या कह रहा है कि काव वर्ग का उचार सहन क्या हो जाएगा काव वर्ग की बात कर रहा है बताईए सर चलिए बिल्कुल सही बात है सर काव वर्ग की बात करते है तो बहिया काव वर्ग का उचार सहन कंठ यह होता है काखा गागा अंगा चाच्छा जाजा ही आपका तालू होता है पापा बाभा मा ओष्ट होता है ताथा दाधा ना तंत होता है अगला कोशन देखिए कह रहा है ए और ए वर्ड हैं बताई सर जो ए है और ए है ये कैसे वर्ड है कोशन नमबर चार फटा पर सभी लोग जवाब दीजे सर ए और ए कंठ और तालू तो कंठ और तालू दोनों का यूज किया जा रहा है तो कंठ तालब भी है कई बार मैं आपको बता भी चुका हूँ तो यहाँ पर कंठ तालब भी जो लोग जवाब दे रहे है वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे अगले कोशन पर आते हैं तो अगला कोशन देखिए आप से क्या कह रहा है देवेस में कौन सी संदी है देवेस का संदी विछेद करिए और संदी आपके सामने होगी देवेस देव प्लस इस बड़ी लगेगा देव प्लस इस मिलके बनता आपका देवेस तो यहाँ पर संदी कौन सी हो जाएगी तो बताए देव प्लस A प्लस E मिलके A हो जा रहा है यानि कि क्या हो जाएगा आपका गुड संदी का उधार है कि इसका दोस्तों आपका गुड संदी का उधार है तो option नमबर जो इसका C है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिलकुल correct हो जाएगा अगला question देखो क्या कहरा है भी यह दर्सन का सही संदीव 6 दिख्या हो जाएगा question number 6 फड़ा फर सभी लोग जवाब दीजिए तो बिलकुल सही जवाब आ रहा है सर पहला और जो ऑप्शन है सट प्लस दर्सन बिलकुल सही बात है यह आपका व्यंजन संदी का उधार है तो option नमबर जो इसका A है वो यहाँ प पलसा question है कई बार बता चुक हो निर्गुड होगा लेकिन कौन सा निर्गुड होगा बी वाला बिलकुल सही बात है सर यहाँ पर जो option number B है यह आपका निर्गुड नहीं प्लस गुड का सही संदी है यहाँ पर देखा जाए तो आपकी विसर्ग संदी हो जाएगी कौन सी हो जाएगा आपकी विसर्ग संदी हो जाएगी आते हैं एतले कोशन पर दो अगला कोशन देखी कहे रहा है कि निमलखित में से कौन सी असुधधवर्दनी यह पर कौन सा हो जाएगा उनदेखर यहां बिलकुल सभी लिखा गया है इसके लावत तिलाणजली भी सही है तीर सन्यास आपका इस तरह लिखा जाएगा समझ में आगे ना सर चलिए आते हैं अगले कोशन पर तो कह रहा है सुद्धवरतिनी आपको पैचानना है फड़ा पर बताएं सर विशाद सतो गुर सांकल और निर्दई यहां पर सुद्धवरतिनी क्या हो जाएगा सुद्धवरतिन यहां पर आपका ओर निर्दई निर्दई कुछ भी नहीं होता है सत्व गुर हो जाएगा comprehend क्या हो जाएंगे बिलकुल करयक्ड हो जाएगे आते हैं थो सोब अगले कोशशन की ओ तो अगला कोशन के का रहा है संध्या ने कहा मनुस्य नस्षवर है इस वाकिय में किस विरा प्रियोग हुआ है संध्या ने कहा मनुस्य नस्त्वर है देखिए विराम चिन आपका ये वाला लगा हुआ है न तो बताए कौन से विराम चिन का प्रियोग हुआ है फड़ा फड़ा पर पताईए सर कई बार मैं आपको बता चुका हूं लाग हो प्रसनवाचक अउतरड या तुरु टिवी राम कोईशन नमबर दस फड़ा फड़ा सभी जवाब दीजे सर तो आउतरड या उतरड जितने भी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ऑफसन नमबर बी आउतरड वो लोग यहाँ पर बिलकुल करेट हो जाएंगे क्लियर है तो आफसन नमबर जो इसका छोटे बच्चे की जो मुसक्राहत है इस वाकी में मुस्क्राहत सब्दे कों से सगया है चलिए मुस्क्राहत सब्द में मैं आपको कई वर बता चुका हम मुस्कुराहत यानि कि यह पर Sounds, जितने भी लोग जवाब दे रहे हं एक वचन का प्रियोग किया गया है किस सब्द में एक वचन का प्रियोग किया गया फटाक से बताईए सबी लोग किस सब्द का प्रियोग एक वचन में होता है सद्योग यहापको बताना है यहापको बताना है सद्योग वचन में होता है तो यहाँ पर देखा है तो सोना, बिल्कुल सही बात है सर्थ, सोना जो है आपका इनका प्रयोग हमेज़ा एक वचन में ही होता है, तो उप्सन नमबर जो इसका डी है, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, समझ में आ गया न सर्थ, 13 क्या हो जाएगा, सर्थ, अगला question देखिए आते हैं, आपर क्या कह रहा है, कि वहीर रानी चाकू से सब्सजी काटती है, यहाँ पर कौन सा कारक है, रानी जो है चाकू से सब्सजी कारक भनाना ऐक क्यों सा हो जाएगा,oga स्बी जवाब देजाए यहां पर पर चाकूस से है ना और सबजी काटती है यानि कि यहां पर करण कारक देखा जाए तो करण कारक हो जाएगा तो जितने भी लोग जवाब देरें यहां पर option number C वो लोग यहां पर बिल्कुल correct हो जाएगा करण से होता है आते हैं अगले question पर तो भाईया कह रहा है कि ऐसा ना हो कि कोई आ जाए तो यह जो कोई है यह आपका कैसा सरव नाम है बताईए ऐसा ना हो कि कोई आ जाए आप कोई बताईए कैसा सरव नाम हो जाएगा निश्चे वाचक या निजवाचक या पुरोस वाचक जवाब देखे आना शुरू हो गया तो भाईया यह यह निश् कुछी बात है किसी रंग बता रहे तो यहां पर बिल्कुल क्लियर है वैसे यहां पर गूप देखा धो गूर्ट करिक्ट होका देंखे मेरा कुछogeneous पर तो क्या कह रहा है कि मैं लड़के का को वेद कढ़ाता हूं इस स्यलभा की- मैं लड़के को वेद पढ़ाता हूँ यहाँ पर किरिया कौन सी हो जाएगी सच्तरा का जवाब यह सभी लोग लड़के को वेद पढ़ाता हूँ जवाब देखें आपर आना शुरू हो गया तो लड़के को वेद पढ़ाता हूँ तो देख़वा जाए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सर दो दो कर्म हो गए ना आपर तो यहाँ पर option number जो इसका C है वो correct हो जाएगा मैं लड़के को वेद बढ़ाता हूँ यहाँ पर लड़के को और वेद दो-दो कर्म है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका दो कर्मक्रिया हो जाएगा समझ में आगे न सर तो option जो इसका C है वो correct होगा आते हैं अगले question पर तो अगला question देखे कह रहा है कि मैंने पुस्तक पढ़ी यह वाग किये है मैंने पुस्तक पढ़ी यह कैसा वाग किये है question number 18 फटा पर सभी लोग जबाब दें जल्दिली करते हैं क्योंकि आपको दस question last में current affair के भी करवाने है क्योंकि वह भी important है तो भी यह मैंने पुस्तक पढ़ी अगर इसकी बात करते है तो यहाँ पर जो correct answer आपका हो जाएगा क्रित वाच्ची हो जाएगा तो option number जिसका ए हो यहाँ पर correct हो जाएगा समझ में आगे न सर अगला question देखे क्या कह रहा है कि वह जा रहा है इस वाक में प्रियुक्त काल कौन सा हो जाएगा वह जा रहा है कौन सा काल है सर रहा है यानि कि वर्तमान काल है लेकिन अभी आपक पूरा नहीं हुआ है तो यहाँ पर क्या कह सकते हैं हम लोग तातकाली का वर्तमान काल क्या हो जाएगा सर आपका तातकाली का वर्तमान काल पहले भी मैं आपको उता चुका हूं continuous option number जिसका भी है वह यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question देखो यहाँ पर क्या कह र हो रहे है बड़ यहाँ पर जो आपका बाहर है वह correct होगा यहाँ आपका यहाँ यहाँ निश्चित वाचक हो जाएगा अगले question पर तो अगला question देखें आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि आधी आई और पानी बरसा यहाँ पर जो और सब्धे वह कैसा आप्विया यह तो बहुत ही आथा है कई पर बता चुका हूँ जो और है वो किस प्रकार का आप्विया है बताइए सर और कि अगर हम बात करते संबंद दिखाने का परमार दिखाने की रहा है समुच्चे दिखा रहा है तो बिल्कुल सही बात है तो जो और है वो आपका क्या हो जाएगा समु पहन नहीं आने वाला है तो कैसा नहीं पात है सर नकार आर्थक या निस्रेधात्मक दोनों में आप confused मत होईएगा याद रखेगा यह निस्रेधात्मक हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों आपका निस्रेधात्मक हो क्या होता है तो आपका मक्षिका होता है तो यहां पर option जो इसका C है यहां पर correct हो जाएगा अगला question कहा रहा है कि निमलिखित तत्सम और तत्भो युग्मों में से कौन सा तुर्टी पूर्ड है बताएं सर तत्सम और तत्भो युग्मों में से कौन सा तुर्टी पूर्ड ह भ्रम्र होता है इसके लावा बुग्षर और मतसर यहां पर यहां पर यह भी करेक्ट हो जाएगा लेकिन बात करते हैं बेल के बारे में तो बेल तद्भो शद्ध्धि जिसका तश्म होता है वो बिल्व होता है क्या होता है तो आपका बिल्व होता है बैल भी आपका एक तदभो सब्द है और इसका जो तसम होता है क्या होता है बलिवर्द होता है कई बार आपको होता चुका हूँ तो यहाँ पर देखा जातो ओप्सन जो इसका डी है वो यहाँ पर तुर्टी पूर्ड हो जाएगा समझ में आ गया सर चली आते हैं अगले question की ओर तो अगला question देखिए आपके सामने ये रहा कि भई ये निमलिखित में से कौन तदभो सब्द है बताए सर चार आपके सामने दिये गया है आपको बताना है कौन सा आपका तदभो सब्द है रक्तिका, शलाका, लोभी और विक्छोब बताए सभी लोग question number 25 सभी लोग जवाब दीजे सभी लोग यहाँ पर देखा जाए तो तदभो सब्द की बात हो रही है तो लोभी जवाब आना सुरू होगा अगला question देखू क्या गह रहा है सितार किस भासा का सब्द है बताए सर, सितार जो है किस भासा का सब्द है question number 26, फटावर सभी लोग जवाब देखी वे चलेंगे सर चलिए सितार किस भासा का सब्द है तो अगर हम बात करते दूस्तो सितार के बारे में अधी उपसर्ग लगा हुआ है तो भगी अगर अगले question पर क्या कह रहा है यहां पर पताना है किस सब्द में आपका प्रत्य जो है नहीं लगा है जूला है ज्ज़ाडु है बेलन है और तो यहां पर देखा जैंगी ना प्रत्य लगा है लेकिन अगर हम दूबला की बात करते हैं तो दूबला एक मूल वाकिये हां पर कोई भी प्रत्य नहीं लगा हुआ है डूफसरग लागा है। पूंसेत्व कि निमलिक्स लिए प्रत्या रहा है। आते हैं अगले question पर तो कहरा भी ये class का सही विसेसर क्या हो जाएगा class, यहाँ पर class दिया गया है, class आपका एक विसेसर सब्द है, इसका विसेसर बताए ये क्या हो जाएगा class होगा लेकिन कौन सा class होगा, option number A वाल होगा, बिल्कुल सही बात है, यह सुद्ध वरतिन में लिखा है, तो option जिसका A है, वह यहाँ पर correct हो जाएगा आते हैं अगले question पर तो कहे रहा भी है, निमलिखित में से विसेसर सब्द दियुगमों में से तुर्टी पूर की पहचान करना है, 31, फड़ा पर सभी लोग जवाब देते हैं चलेंगे, 31 का जो पता ये correct answer क्या हो जाएगा, 31, तो याद रखे हैं दोस्तों, यहाँ पर तो तुर्टी पूर यहाँ पर यह वाला हो जाएगा, सी वाला, तब तो होता है, क्या होता है तो आपका तब तो होता है, तो यहाँ पर सी वाला जो आपका तुर्टी पूर हो जाएगा, अगला question दो कि यहाँ पर क्या कह रहा है, राज दर्बार में कौन सा समास है, राज दर्बार कई बार बता चुका हूं sir राज दर्बार यानि की राजा का दर्बार तो क्या हो जाएगा आपका तत्पुर्थ समास तो option जो इसका C है यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question देखो क्या कह रहा है कि बैए सीतोषड में कौन सा समास है जो आपका सीतोषड है आपको बताना है यहाँ पर कौन सा समास है सीतोषड सीतोषड का मतलब क्या होता है सीत और उस्म क्या होता है दोस्तों आपका सीत और उस्म यानि की आपका और लग गया तो आपका क्या हो जाएगा सर आपका दुवंद समास दोनों पद आपके प्रधान है यहां पर देखा या तो आपका क्या जाएगा दोस्तो आपका दुवंद समास हो जाएगा प्लियर दोस्तो चलिया आते हैं अगले कोशन पर तो कह रहा है कि भी निम्लिखित में से कौन सा संग्या पदबंध है सर डी वाले की बात करते हैं रात को पहरा देने वाला यहां पर संग्या पदबंध है काम में लगा हुआ यानि कि काम में विसेशल पदबंध हो जाएगा किसी ना किसी तरह तो आपका यहां पर क्रिया विसेशल पदबंध हो जाएगा और यहां पर जाता रहता था यानि क वाँ कहां है कौन सा पुपवाक है पताए बदेखे आना शुरू हो गया तो संग्या उपवाक है बिल्कुल सही बाता से जो वाँ कहां है आपका क्या हो जाएंगा संग्या उपवाक हो सब्सक्राइब सब्सक्राइबividad नागरी को इसका प्रतेग ना मतलब मतलब होता है तैयार होता है तो देश रक्षा के लिए प्रतेग नागरी को तैयार रहना चाहिए अगला कोशन देखे क्या कहा रहा है कि आपको आवियोस्तित करा में यह वाला तो आप करी लिए जाते हैं तो इसमें जाला टाइम वेश्ट करने क्यों नहीं है आप लोग मिला ही ले जाते हैं स्क्रिंसॉट आप लेजिए बाद में इसको कर लीजेगा टाइम क्यों वेश्ट किया जाए अगला कोशन को क्या कह रहा है आप से आपर कि निमलिखित पंक्तियों में सही अलंकार का चैन करना आपको पानी विच मीन प्यासी मोही सुन सुन आवे हासी यहां पर आपको उताना अलंकार त आपको यह विशेशोक्ति यह लंकार हो जाएगा जहां कारण रहते हुए भी कार यह नहीं होता है यहां पर कारण है यानि कि पानी के इंदर मीन मचली है लेकिन उसको प्यास लगा यानि कि कारण होते हुए उसको प्यास लग रहा है तो यहां पर विशेशोक्ति हो जाए है मैं पहले भी आपको बता चुका हूं तो याद रखिएगा 26 मात्रा यह आपकी गीतिका चंद में होती है और साथी साथ उसमें 14 और 12 पर यती होती है तो याद रखिएगा अगला कोशन देखो क्या कह रहा है कि निमलिकित में से कौन जीवनी है इन चारों में बताना आपको कौन सा जीवनी है नीड का निर्माड फिर चिंता मड़ी आवारा मसीह या तीत के चल चेतर तो लाश्ट वारा तो रेखा चेतर है और 42 में अगर देखा जाए तो आवारा मसीह आवारा मसीह जो है आपका विश्नु प्रभाकर जी की कृति है और यह सरचंद्र चटरडी जीवनी है तो यहाँ पर ऑप्सन जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए आते हैं अगले कोशन पर तो क्या कह रहा है खिस्यानी बिल्ली खंभा नोचे इसका अरध क्या हो जाएगा जोंगी किसी बात पर समिंदा हो करके क्रोध करना यानि कि ऑप्सन जो इसका डी है वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखे क्या कह रहा है कि बैया निमलिकित में से सुध्ध वाक्य का चैन करना सभी को सुध्ध वाक्य का चैन करना युद्ध मचाया जा रहा है युद्ध किया जा रहा है युद्ध हो रहा है तो इसमें युद्ध क्या किया जाता है, युद्ध तो होता है, पिल्कुल सही बात है सार, युद्ध हो रहा है, युद्ध मतलब लड़ा नहीं जा रहा है, युद्ध हो रहा है, तो यहाँ पर option number जो D दे रहे हैं, वो लोग यहाँ पर correct हो जाएंगे, अगला question देखो क्या प्रिथवी से है, बिल्कुल सही बात रहा है सर, जिसका संबंद प्रिथवी से है, बिल्कुल सही बात रहा है सर, जिसका संबंद प्रिथवी से होता है, वो आपका पार्थ्यू होता है, अगला question देखो क्या कहे रहा है, निमलिखित विकल्पों में से उस सब्दयूम का चेहन करना है, जो इसके अर्थवेद हो, यानि कि अंस और अंश है, इसका अर्थवेद क्या हो जाएगा, जो आपक अगर ना किये है, तो यहाँ पर option B पर tick कर देंगे, clear है दो दूस्तो, तो हिंदी के देखा जाए तो 47 उसमें, 47 उसमें करवा दिये, तीन-तीन question जो मैंने छोड़े थे, वो आपके किस के थे सर, गद्यांस या पद्यांस वाले थे, अब हम लोग कुछ current affair question लेकर के आएगे जल देली खतम करेंगे, अभी देखे, आपके पास काफी time है, खतम करते हैं, तो पहला question देखे, आपस यहाँ पर current affair, बहुत important है, किसान काल सेंटर से किस योजना के बारे में जानकरी प्राप्त की जा सकेगी, याद रखिएगा, किसान काल सेंटर, तो याद रखिएगा य करोड रुपे, साड़े साथ करोड रुपे, यहाँ पर बिसिकली साड़े साथ करोड रुपे जो हैं, लगे हैं, इसके अलाव यहाँ पर, यह जो call center है, 24-7 रहेगा, और साथी साथ, पी-म योजना, किसान के तहट, किसानों को मिलने वाली रासी है, वो से 6,000 रुपे है, तो यह सारी question यहाँ से बन सकते हैं, कितने रुपे भर, सरह 6,000 रुपे हैं, अगला question देखें, यहाँ पर क्या कह रहा है, पूरवी छेती परिसत की इस्थाई समीत की 11 वी बैठक कहां संपन होई, सभी लोग जवाब देंगे, देखो मुझे पता है, करन्ट अफेर में तो लोग को doubt रहता है, लोग गलत करते हैं, बट आपका काम क्या है, आपकी last time में आप लोग याद कर लो इनको, पूरवी छेती परिसत की इस्थाई समीत की 11 वी बैठक कहां संपन होई थे, फड़ा फड़ जवाब देंगे, तो याद रखेगा दोस्तों यह आपकी पतना में याद रखेगा क्या हो जाएगा, जो लोग करेक्ट दे रहें अच्छी बात है, नहीं दे रहें कोई दिक्कत नहीं, पतना में होई थी, तो याद रखेगा option number जो इसका A है, वो यहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा, clear है, तो याद रखेगा यह बैठक होई थी, यहा किस छेतर में सुबदा के लिए धंडोरा एप जो है लाउंच किया गया, तिक्षा, वित्र, रक्षा या रेल, बहुत important है, धंडोरा, तो याद रखेगा दोस्तों, जो धंडोरा एप है, वो basically आपका रेल के लिए, किस छेतर में दोस्तों, रेल के लिए, याद रखेगा, धंडोरा एप है, ये किस से संबंदित है, जो आपका किराया, किराया में जो आपकी कतोटी होती है, रियायत होता है, उनसे संबंदित आपके लिए ये एप जो है, लाउंच किया गया है, अगला कोशन दोस्तों, आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, कि भईया, एक से दस पर तक चलने वाले हुनर होट मेले का एविजन, उत्तर प्रदेश में बताइए कहां पर किया जाएगा, याद रखिए दोस्तों, बहुत इंपोर्टन्ट है, हुनर होट, अगर कहीं आपके सामने आता है, तो आपको लगाना है भईया, प्रियाग राज, जानते होई चलि किया, यहाँ ट्रेन किस पवितरस्थान से होकर गुजरेगी, जहां गुरु नानक देव ने अपने जीवन के 14 वर्स बिताए, बहुत इंपोर्टन कोश्चन है, कोश्चन को ध्यान से पढ़िए, क्या गया रहा है, यह अक्टूबर 2019 में, रेल मंत्री प्योज गोईल ने स जिहाना इंटर सीटे तक यह जाएगी, और यह सुल्तान पूर लोधी नामक अस्थान से होकर गुजरेगी, जहां पर गुरु नानक देव ने अपने जीवन के 14 वर्स बिताए थे, क्लियर है, तो आप्सन नमबर जो इसका B है, करेक्ट जाएगा, और दोस्तों यह किस पर ततत सरवेच्षड, A.S.I. ने किस राज्य में की गई खुदाई के पहले चरड के दोरान, लगभग 2000 वर्स पूर्व के स्वर्ड मुखी नदी के किनारे स्थित, एक व्यापार केंद्र, इटो की सनचना और विश्नु मूर्ती का पता लगाया, बताए थर, क्या कह रहा है बारते पूराता, तो सरवेच्षड, A.S.I. ने किस राज्य में, कौन से राज्य में, खुदाई के पहले चरड के दोरान, लगभग 2000 साल पहले पूर्व के स्वर्ड मुखी नदी के किनारे स्थित, एक व्यापार केंद्र, यानि की इटो की सनचना और विश्नु मूर्ती का पता लगा है, तो याद रखेगा, आंधर प्रदेश, कौन से देश में, सर, आंधर प्रदेश में, तो मुझे पता है कि जवाब इसका सहीत लोग को नहीं आ रहा है, बट आप लोग स्किप मत करिए कोश्चन को, भागना नहीं आपको, इस सारे कोश्चन इंपोर्टन ह जो आपके चुने वे कोश्चन वो लेकर के आगे दे रहा हूं, क्लियर है, चलिए, आते हैं अगले कोश्चन पर तो देखिए क्या कहरा आप से यहां पर, कि हाल ही में गांधी मिंडला आवार्ड 2019 निम्न में से किस देश के संस्थान दौरा प्रदान किया गया, गांधी म जो भारत के दौरा, थाइस नॉंबर 2019 की बात है, नई दिल्ली के बिज्ञान भवन में प्रदान किया गया था, यह, क्लियर है, आते हैं अगले कोश्चन पर, तो कह रहा है कि अक्टूबर 2019 में औरिसा के मुख्यमंत्री नवीन पतनायक दौरा, औरिसा मो परिवार, यानि इसके सहींजग किसको नियुत किया गया, तो याद रिखिएगा दोस्तो, अरूप पतनायक की, किसको दोस्तो, अरूप पतनायक को, तो ऑफसर नमबर जो इसका, ए है, करेक्ट हो जाएगा, 25 अक्टूबर 2019 से यह, आपका स्टार्ट हुआ है, और अरूप पतनायक को इसका सहींजग चुना गया है, चलिए, आते हैं अगले कोईशन पर, तो अगला कोईशन देखिए, आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, कि 31 अक्टूबर 2019 को केंदिये प्रदूसर नियंतर बोर्ड द्वारा जारी डेटा के एक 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 अकॉर्डिंग भारत का सरवाधिक प्रदू सबसे प्रदूसर नियंतर बोर्ड आया है, उसके द्वारा जो डेटा जारी किया गया है, उसके एकॉर्डिंग भारत का सबसे प्रदूसर सहरवाप का गाजिया बाद है, समझ में आ गया ना, चलिए, आते हैं अगले कोईशन पर तो देखिए क्या कह रहा है, कि 26 12 तथा वरिष्ट नागरिक सुक्षा पहल सवेरा का सुवारम किया गया, तो बिल्कुत सही बात है सर उत्तर प्रदेश, यूपी स्पेसल है, बहुत इंपोर्टन है, याद रखेगा, इंपोर्टन है आपकी यूपी स्पेसल के लिए, आते हैं अगले कोईशन पर तो क्या आपका था और आपका महिला है अपना है निखजा नबे, इन सब को हटा करके आपका 112 कर दिया गया, तो यह चीज़े इतने याद रखे, एक दो, तीन, चार, पांच, यह नंबर, क्लियर है, चलिए, आते हैं अंगले कोईशन पर तो अगला कोईशन देखी, क्या कह रहा है निम्न में से किस राज्य में ABA DHA scheme प्रादम की गई है, बताइए, निम्न में से किस राज्य में ABA DHA scheme प्रादम की गई है, फड़ा फड़ सभी लोग जवाब दीजे सर, 11 फड़ा फड़ा जवाब देखी, हाँ पर आना शुरू हो गया है, तो याद रखेगा, यहाँ पर पीडियाफ होगा, वहाँ पर लिख दूँगा, दे दूँगा, तो टेंसर मत लीजेगा, तो यहाँ पर आपसो नमबर जो इसका A है, वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, समझ में आ गया है न सर, चलिए आते हैं, अगले कोशन पर तो देखी क्या कह रहा है, कि 24 अक्टू सिखा, सो बिसिकली यह सारा कोशन है, इसमें जवाद देखे को कुछ लोग का सही आ रहा है, तो बिल्कुल सही बात है, 165 मिलियन डॉर, बहुत इंपोर्टना सर, 165 मिलियन डॉर, जो बार बार वहाँ पर बेसिकली आपका सूखा पढ़ रहा था, बार बार वहाँ पर प् को किस समस्थान ने भारत नवाचार सूचकांग जो है 2019 जारी किया है, कॉशन नमबर 13, फड़ा फड़ सभी लोग जवाब दीजिये सर, तेरा का जवाब क्या हो जाएगा सर, याद रखिएगा दोस्तो नीत यायोगने, किसमें दोस्तो नीत यायोगने भारत नवाचार योग ग्यापन M.O.C. के तहत पहली समित की बैठक J.C.M. संपन हुई बताईए क्वेशन अबर 14 फड़ा पर सभी लोग जवाब दिये क्या हो जाएगा इसका करेट एंसोर तो याद रखेएगा यहापन नई दिल्ली यहापन नई दिल्ली जवाब आ रहा है तो नई दिली नहीं होगा सर यहापन पर टोक्यों हो जाएगा दूसरा भारत जवाब जवाब आ रहा पर आपका टोक्यों में हुआ था पहला वाला मान सकते हैं तो याद रखेगा 18 अक्टूबर 2019 को को अठार एक्टूबर 2019 को यह स्टार्ट हुआ था आते हैं अगले कोश्चन पर तो क्या कह रहा है यहां से देखेगा किन्यम्न में से किस वर्ष एक्क्यानवी इंटर पॉल महासभा का योजन भारत में किया जाने का प्रस्ताव है एक्क्यानवी इंटर पॉल यानि की अंतर करेगा केंद्रिया नवेशर व्यूर सेंटल और इसके लावा यहां पर जो यह भारती इस्तोतंतरता की जो 75 वर्ष घाठ है तब किया जाएगा और याद रखेगा पहला आपका 1997 में स्टार्ट हुआ था तो यह रहें आपके कुछ important questions तो आज की आपको जो टेस्ट है कैसा लगा आप लोग comment कर दिएगा 100 plus मैंने बोला था 100 plus मैंने आपको questions करवाए यहां पर और आप लोग इसी तरह टेस्ट आते है न हिंदी भी हो साथ में आपका एसे क्रेंट फिर मिल जाए तो आप लोग बताएगा जो comment कर दिजेगा जाते जाते या like कर दिजेगा review अच्छा बाइ बाइ